हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका हमारे YouTube channel LEARNING SOCIOLOGY में। तो चलिए हम अपना आज का वीडियो शुरू करते हैं। A. R. Desai एक भारतीय समाजशास्त्री एवं मार्क्सवादी विचारक थे, जिन्होंने भारतीय समाज के अपने अध्ययन में मार्क्सवादी दृष्टिकोण अपनाया। उन्होंने अपनी पुस्तक social background of Indian nationalism में अपने विचारों को प्रकट किया। A. R. Desai के भारतीय समाज के बारे में प्रस्तुत किए गए विचारों को निम्न हेडिंग्स के जरिए समझा जा सकता है। पहली हेडिंग है उपनिवेशवाद और पूंजीवाद। A. R. Desai मानते हैं कि भारतीय समाज को आकार देने में उपनिवेशवाद और पूंजीवाद का ज़्यादा महत्वपूर्ण रोल रहा है और इस पर वह बल देते हैं। अपने तर्क में वो कहते हैं, ब्रिटिश औपनिवेशिक शासन भारतीय संसाधनों का शोषण करता है, बावजूद इसके ब्रिटिश पूंजीवाद के हितों की पूर्ति के लिए वह देश के सामाजिक और आर्थिक ढांचे को बदल देता है और इस प्रकार उपनिवेशवाद भारत में पूंजीवादी संबंधों के विकास का आधार बना। दूसरी हेडिंग है वर्ग संरचना। A. R. Desai ने भारतीय समाज के वर्ग संरचना का अध्ययन किया और सामाजिक संबंधों पर प्रकाश डाला। उन्होंने तर्क प्रस्तुत किया कि भारतीय समाज पूंजीपति वर्ग और सर्वहारा वर्ग के साथ विभिन्न वर्गों में विभाजित था। A. R. Desai जमींदार वर्ग और मध्यम वर्ग जैसे मध्यस्थ वर्गों के अस्तित्व को भी स्वीकार करते हैं। तीसरी हेडिंग है कृषि संरचना। A. R. Desai ने भारतीय कृषि एवं कृषक समाज का अध्ययन एवं विश्लेषण किया और पाया कि भूमि के असमान वितरण और जमींदार वर्ग द्वारा कृषकों के शोषण के कारण भारतीय समाज में आर्थिक एवं सामाजिक असमानता बनी हुई है। अगली हेडिंग है जाति व्यवस्था। A. R. Desai भारतीय समाज की प्रमुख विशेषता के तौर पर जाति व्यवस्था को स्वीकार करते हैं और उसका अध्ययन करते हैं और उसके बाद अपना विश्लेषण प्रस्तुत करते हैं। उन्होंने तर्क दिया कि जाति ने सामाजिक पदानुक्रम और विभाजन को बनाए रखने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है, साथ ही वर्ग संबंधों को भी निर्धारित करती है। A. R. Desai बताते हैं कि कैसे जाति आधारित भेदभाव और उत्पीड़न भारत में उत्पादन के पूंजीवादी तरीके से जुड़े थे। छठी और आखिरी हेडिंग है राष्ट्रवाद। A. R. Desai ने भारतीय समाज के निर्माण एवं विकास में राष्ट्रवाद की भावना की भूमिका का भी विश्लेषण किया और वर्ग संघर्ष से इसके संबंधों की विवेचना की। वो अपने तर्क में कहते हैं कि उपनिवेशवाद के खिलाफ लड़ते हुए राष्ट्रवादी आंदोलन ने भारतीय पूंजीपति वर्ग के हितों का प्रतिनिधित्व किया।
हालांकि समाजशास्त्री ARDESAI के इस दृष्टिकोण की भी आलोचना प्रस्तुत करते हैं। उदाहरण के तौर पर वे मानते हैं कि सामाजिक सांस्कृतिक कारकों पर वे सीमित बल देते हैं। देसाई का मार्क्सवादी दृष्टिकोण भारतीय समाज को आकार देने में सांस्कृतिक, धार्मिक और सामाजिक कारकों के महत्व की अनदेखी करते हुए आर्थिक संबंधों और वर्ग संघर्ष पर अधिक बल देता है। यह संकीर्ण सोच भारतीय समाज की गतिशीलता की जटिलताओं को समझने में नाकाम हो सकता है। वहीं कुछ आलोचक मानते हैं कि ARDESAI जात व्यवस्था का अपर्याप्त विश्लेषण करते हैं। देसाई जाति व्यवस्था के महत्व को स्वीकार करते हैं, लेकिन उनका विश्लेषण जाति व वर्ग के बीच जटिल अंतःक्रिया का पूरी तरह से पता नहीं लगाता है। जातिगत भेदभाव और सामाजिक पदानुक्रम भारतीय समाज में व्यापक रूप से फैला हुआ है। इसका सूक्ष्म परीक्षण जाति व्यवस्था के विश्लेषण को बेहतर बनाएगी। कुछ आलोचकों के अनुसार देसाई का विश्लेषण सीमांत समूहों और उनके प्रतिरोधों के विभिन्न रूपों की अनदेखी करता है। हालांकि उनका विश्लेषण वर्ग संघर्ष पर प्रकाश डालता है, फिर भी वहाँ अन्य ऐसे तरीकों की भी संभावना है जिससे व्यक्ति व समुदाय दमनकारी संरचनाओं को चुनौती देते हैं और सामाजिक परिवर्तन में योगदान करते हैं। कुछ आलोचक ARDESAI के विश्लेषण में अंतर्विभागीयता के अभाव को भी स्वीकार करते हैं। उनके अनुसार देसाई का विश्लेषण पर्याप्त रूप से एक अंतर्विभाजक परिप्रेक्ष्य को शामिल नहीं करता है, जो वर्ग, जाति, लिंग और जातीयता जैसे उत्पीड़न के विभिन्न रूपों की परस्पर संबद्धता को पहचानता है। इस प्रकार से विश्लेषण का यह तरीका भारतीय समाज में उपेक्षित समूहों के अनुभवों की समझ को सीमित करता है। इस प्रकार से देसाई के भारतीय समाज के मार्क्सवादी विश्लेषण का उद्देश्य शोषण और असमानता की अंतर्निहित संरचनाओं को उजागर करना था। उन्होंने भारतीय संदर्भ में सामाजिक परिवर्तन की गतिशीलता और मुक्ति के संघर्षों को समझने के लिए एक रूपरेखा प्रदान करने की मांग की। हालांकि यह ध्यान रखना महत्वपूर्ण है कि देसाई का दृष्टिकोण भारतीय समाज की कई मार्क्सवादी व्याख्याओं में से एक है और ऐसे अन्य विद्वान और विचारक हैं जिन्होंने मार्क्सवादी ढांचे के आधार पर भिन्न अंतर्दृष्टि और विश्लेषण प्रस्तुत किए हैं। धन्यवाद। आज के लिए इतना ही। मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।